नमस्तार मैं हूं सोनिका और आप देख रही हो तबकाल न्यूस लाइप खंडवा के नजदिक एक दिल दहला देने वाला हाथसा हुआ है बस में सवार बच्ची का सिर्फ पास से गुजर रहे ट्रेन की चपेट में आ गया सिर्फ धर से अलग हुआ और बच्ची की वही मौत हो गई बच्ची की उम्र मात्र 13 साल की थी वो अपनी मा के साथ बस में सवर कर रही थी खंडवा में इंदोर रोड पर जिसने भी ये हाथसा देखा वो सिहर उठा जब बस में खिड़कित से बाहर उल्टी कर रही एक बाली काता सिर्फ सामने से आ रहे प्रेन ने धर से अलग सर दिया बस में बैठे लोगों ने यह हाथसा देखा और उनकी रूख आप गई यह दुर्गठना देशगाव थाने के पास रोशिया गाव में हुई है जहाँ एक अंधे मोड पर ट्रक और बस रगण खाकर निकले और बच्ची की जान चली गई रोशिया पुलिस चोग की प्रभारी रमेश गवले ने जानकारी दी है कि प्रभाग बस सर्वीस की बस में बैठ कर 13 वर्षिया तमन्ना नाम के लड़की अपने मा, रुकसाना और बड़ी वैन हीना के साथ बढ़वाह जा रही थी हंड़वा से करीब 20 किलोमीटर दूर रोशिया गाव के समी एक पूलिया पर एक ट्रक बस के सामने आ गया और बस ने रगण खाकर निकल गया उसी दोरां तमन्ना खिड़की से बाहर मूह निकालकर उल्टी कर लही थी वह फ्रेम की चपेट में आ गई उसका सिर्व बुरे तरग पुचल गया और उसकी मौके पर ही मौध हो गई घटना के बाद ट्रक चालक ट्रक वही छोड़कर मौके से परार हो गया इधर पुलिस ने आरोंपी ट्रक चालक पिखिला इरादतन हत्या का प्रकरन दर्स कर ट्रक जब कर लिया है गुरुत महिला का शब पोस्वर्टम के लिए देजगाव के लिए ले जाया गया है